आप देख रहे हैं Exam Tour. आपसे बता दें BPSC के द्वारा एक और वैकेंसी दिया गया है, इसको आप देख लेंगे कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, कैसे है, एग्जाम में थोड़ा सा परिवर्तन है, किस प्रकार का एग्जाम होगा, इसका अलग ही होगा, सब कुछ जान लेंगे। बिहार लोक सेवा आयोग विज्ञापन संख्या की बात करेंगे तो चौबीस दो हज़ार चौबीस कृषि विभाग के द्वारा दिया गया है। बिहार पटना के अंतर्गत उद्यान निर्देशालय के अधीन प्रखंड उद्यान पदाधिकारी के कुल 318 पद पर दिया गया है। रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य भारतीय उम्मीदवार से ऑनलाइन आवेदन किया गया, मांगा गया है। यानी कि यह आप भारत के यदि नागरिक हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं, किसी भी स्टेट से हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। इसमें योग्यता जान लेंगे, सैलरी क्या है ये भी जानेंगे, और क्या आपका, आपके पास अन्य क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए। दूसरी बात, इसमें सिलेबस बदला है तो सिलेबस क्या होगा आपका ये भी जान लेंगे, इसका सिलेबस अलग है। आ, अब यहाँ पे देखिएगा ध्यानपूर्वक जाकर आप भी वेबसाइट पर देख सकते हैं। कोटिवार दिया गया है, 318 पद है, इसमें सब कुछ दिया गया है। 35% महिलाओं का आरक्षण है। अनारक्षित वर्ग यानी जनरल पुरुष की बात करिएगा तो 81, महिला की बात कीजिएगा तो अट्ठासी, अठारह, अट्ठाईस। आगे आते हैं तो इस तरीका से देखेंगे। नेक्स्ट, आर्थिक रूप से कमजोर के लिए 32, महिला के लिए 11, अनुसूचित जाति के लिए 68, महिला के लिए 24, अनुसूचित जनजाति के लिए 7, महिला के लिए 2, अत्यंत पिछड़े वर्ग के लिए 86, महिला के लिए 30, पिछड़े वर्ग के लिए 44, महिला के लिए 15। टोटल यहाँ पे देखेंगे। और आपसे मैं बता दूं, सामान्य प्रशासन विभाग बिहार के पत्रांक पच्चीस छब्बीस दिनांक अठारह दो दो हज़ार सोलह के आलोक में राज्य के वैसे स्वतंत्रता सेनानी नाती पोता नतनी उन लोगों के लिए आरक्षित कुल पद 6 है। आगे आइएगा, दिव्यांग लोग के देखिएगा, यहाँ पे दिव्यांगजनों के लिए जो निःशक्त हैं उनके लिए यहाँ पे कोटि संख्या की बात करेंगे, चार कुल पदों की बात करेंगे 4, दृष्टि बधिर के लिए 3, मुख बधिर के लिए 3, अस्थि दिव्यांग के लिए 3 और मनोविकार के लिए 3। यानी कि देखिए 4% दिया जाता है और 4 कैटेगरी यहाँ पे है इन लोगों के लिए, तो सभी में 3-3 सीट है। आगे आइएगा, नोट में अधियाचना विभाग से प्राप्त अधियाचना में संशोधित होने पर पदों की संख्या घट बढ़ सकती है। वेतनमान की बात करिएगा तो 25,500 से लेकर 81,100। पे की बात करिएगा तो मैट्रिक वेतन की बात करेंगे तो स्तर का 4 स्तर का वेतन मिलेगा। शैक्षिक योग्यता की बात कीजिएगा तो आपके पास मान्यता प्राप्त कृषि विश्वविद्यालय संस्थान से उद्यान विज्ञान या कृषि विज्ञान में स्नातक की डिग्री आपके पास होनी चाहिए। यहाँ पे देखिएगा, ग्रेजुएशन की डिग्री अगर आपके पास हॉर्टिकल्चर साइंस से भी है तो भी आप बढ़ सकते हैं, बीएससी हॉर्टिकल्चर से है तो भी कर सकते हैं, एग्रीकल्चर साइंस से है तो भी कर सकते हैं, बीएससी एजी है तो भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एनी किसी भी विश्वविद्यालय मान्यता प्राप्त संस्थान इंस्टीट्यूट से आपके पास है। उम्र सीमा की बात कीजिए तो एक आठ दो हज़ार तेईस से यानी अगस्त एक आठ दो हज़ार तेईस को न्यूनतम इक्कीस वर्ष एवं अधिकतम जो पुरुष अनारक्षित वर्ग है उनको सैंतीस होना चाहिए। पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष एवं महिला एवं अनारक्षित वर्ग महिला चालीस साल होना चाहिए। यानी कि यदि आप आरक्षण कोटि में आते हैं और जनरल जो महिला है वो लोग का चालीस वर्ष होना चाहिए। बस अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति पुरुष या महिला उनका बयालीस वर्ष आयु चाहिए। परंतु विधिवत नियोजित एवं कार्यरत संविदा कर्मियों को समान पद पर सीधी भर्ती के तहत नियमित नियुक्ति के लिए अधिकतम उम्र में अगर आप काम किए हैं तो छूट दिया जाएगा, ये सब बताया गया है। अब यहाँ पे देखिएगा, थोड़ा सा ध्यानपूर्वक देखिएगा, ध्यान यहाँ पे देना है कि अब आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, क्या-क्या है, इसके बारे में बताएंगे। यदि चयन का आधार की बात करिएगा तो चयन का आधार आपका लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार मौखिक परीक्षा के आधार पर होगा। लिखित परीक्षा तीन विषय की होगी, जिसमें सामान्य हिंदी से सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, सामान्य ज्ञान से सौ प्रश्न एवं एवं उद्यान कृषि विज्ञान से 200 अंक के दो पत्र यानी 400 अंक का होगा। विषय के नाम, पूर्णांक, परीक्षा की अवधि, प्रवृत्ति तथा पाठ्यक्रम निम्न सारणी में बताया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं, सामान्य हिंदी का एक पत्र होगा, 100 पूर्णांक का होगा, प्रश्न की संख्या 100, परीक्षा की अवधि दो घंटा, वस्तुनिष्ठ होगी। सामान्य ज्ञान की बात कीजिएगा तो 100 प्रश्न होगा, प्रश्न की संख्या भी 100, अंक भी संग 100, दो घंटा समय, वस्तुनिष्ठ होगा। बिहार उद्यान अधीनस्थ सेवा, कृषि अधीनस्थ कोटि सेवन, उद्यान कृषि विज्ञान हॉर्टिकल्चर, ये द्वितीय पत्र होंगे, 200 प्रश्न रहेंगे और 200 पूर्णांक के होंगे, लेकिन 100 प्रश्न होंगे, दो घंटा का होगा, वस्तुनिष्ठ होगा, यानी कि सभी प्रश्न यहाँ पे ऑब्जेक्टिव होंगे, इस बात को आप समझिए। आगे आइए, यहाँ पे उक्त प्रतियोगी परीक्षा में 100 अंकों के सामान्य हिंदी विषय में उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा, किंतु इसके प्राप्तांक की गणना मेधा सूची में नहीं की जाएगी। सामान्य हिंदी विषय में 30 अंक न्यूनतम योग्यता लाना होगा। यहाँ पे कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग बिहार के संकल्प संख्या तेईस चौहत्तर दिनांक सोलह सात दो हज़ार सात एवं पत्रांक संख्या सड़सठ जीरो छः दिनांक एक दस दो हज़ार आठ के अनु, अनुसार लिखित परीक्षा में सामान्य श्रेणी के लिए चालीस प्रतिशत, अत्यंत पिछड़े वर्ग के लिए चौंतीस प्रतिशत, पिछड़े वर्ग के लिए यहाँ पे छत्तीस पॉइंट फाइव प्रतिशत लाना है, साढ़े छत्तीस प्रतिशत। अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, जो निःशक्त है उनको बत्तीस प्रतिशत लाना है। लिखित परीक्षा के उद्यान कृषि विज्ञान तथा सामान्य ज्ञान के प्राप्तांक आधार पर आपका कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग के संकल्प संख्या इतना सात कंडिका दस में आलोक साक्षात्कार के लिए बुलाया जाएगा। संख्या अधिक अधियाचना से ढाई गुना होगी। कोटिवार समान कट ऑफ अंक प्राप्त करने वाले सभी उम्मीदवार को साक्षात्कार के लिए बुलाया जाएगा। साक्षात्कार लिखित परीक्षा में सफल उम्मीदवारों के लिए पचास अंकों का साक्षात्कार मौखिक होगा। लिखित परीक्षा में सफल सभी उम्मीदवारों को साक्षात्कार में उपस्थित होना अनिवार्य होगा, अन्यथा वह अंतिम रूप से परीक्षा फल में नहीं शामिल किया जाएगा। <clears throat> इसी तरीके से देख सकते हैं, चयन के लिए अंकों की अधियाचना निम्नवत है। लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार में प्राप्त अंकों के पचहत्तर, बिहार सरकार अथवा बिहार के अन्य अवस्थित गैर निजी संस्थान या भारत नगर निगम पंचायत आदि में संविदा के आधार पर समान पद पर किए गए कार्य अवधि की अधियाचना पच्चीस अंक के लिए। संविदा यहाँ पे सब कुछ देख सकते हैं, यहाँ बता दिया गया है कैसे जोड़ा जाएगा, किस तरीका से जोड़ा जाएगा। यदि आप कहीं के भी हैं, यदि आप आवेदन करना चाहते हैं, आपके पास जो डिग्री बताया गया है वो है, तो आप इस आवेदन को आप ज़रूर भरें। और 300 कुल सीट यहाँ पे बताया गया है क्या क्या भरना है। अनुसूचित जाति से हैं शेड्यूल कास्ट से तो एससी भरेंगे, कोड दो भरेंगे। अनुसूचित जनजाति से शेड्यूल ट्राइब से हैं तो एसटी भरेंगे, कोड थ्री भरेंगे। अत्यंत पिछड़ा वर्ग से आप हैं बैकवर्ड क्लास से तो ईबीसी भरेंगे, कोड चार भरेंगे। पिछड़े वर्ग से हैं बैकवर्ड क्लास यानी तो बीसी भरेंगे, पाँच भरेंगे। आर्थिक रूप से कमजोर यदि आप हैं वीकर सेक्शन से आते हैं तो आप छः भरेंगे, जीरो छः। यहाँ पे बताया गया है सब कुछ। सामान्य प्रशासन विभाग बिहार की अधियाचना नाइन नौ सौ बासठ दिनांक बाईस एक दो हज़ार इक्कीस के आलोक में दिव्यांगों के, के को इस विज्ञापन में वर्णित रिक्त के अनुसार चार प्रतिशत शैक्षणिक आरक्षण दे है। ये देख सकते हैं, सब कुछ पहले बता दिए हैं। इसके बावजूद भी जो भी आवेदन करना चाहते हैं कर सकते हैं। किसी प्रकार का कोई समस्या हो तो आप Exam Tour पर कमेंट कर सकते हैं। अब थोड़ा सा यहाँ पे बता दें <clears throat> documents क्या क्या चाहिए। तो यहाँ पे देखिएगा, आयोग द्वारा साक्षात्कार में मांगे जाने वाले निम्नलिखित, यहाँ मैट्रिक का प्रमाण पत्र, अंक पत्र, जन्म तिथि साक्ष्य के साथ, स्नातक का प्रमाण पत्र विज्ञापन में कंडिका थ्री में वर्णित शैक्षणिक योग्यता के अनुरूप, स्नातक का अंक पत्र विज्ञान में विज्ञापन में वर्णित शैक्षणिक योग्यता के अनुरूप, बिहार सरकार में संविदा पर आधार पर पदों पर किए गए कार्य अवधि का विस्तृत हेतु संबंधित नियंत्रण पदाधिकारी, ये सब भी आपके पास है। पिछड़े वर्ग के अगर आप आते हैं, क्रीमी लेयर है, नॉन क्रीमी लेयर है, तो सब आर्थिक रूप से कमजोर है तो आपको देना होगा। आर्थिक रूप से कमजोर वाले जो है उनको एक साल का ही मान्य होता है। दिव्यांग है तो दिव्यांगता का सर्टिफिकेट देना होगा। यदि आप स्वतंत्रता सेनानी के नाती पोता है तो उसके लिए आपको देना होगा। यदि आ, इसके बावजूद भी अब आप यहाँ पे देख लीजिएगा, शुल्क की बात करेंगे तो सामान्य वर्ग के लिए सात सौ पचास रुपया, अनुसूचित जाति के लिए आपका दो सौ रुपया, सभी आरक्षित अनारक्षित महिलाओं के लिए दो सौ रुपया, दिव्यांग के लिए आपका दो सौ रुपया, अन्य सभी उम्मीदवारों के लिए सात सौ, यानी कि अन्य स्टेट के आप हैं तो आपको सात सौ पचास रुपया देना होगा, महिला हैं या पुरुष हैं वैसे आपको सभी लोगों को देना। वैसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा ऑनलाइन आवेदन में पहचान पत्र के रूप में आधार संख्या अंकित किया जाता है उन्हें बायोमेट्रिक के रूप में दो सौ रुपया अलग से अतिरिक्त शुल्क भुगतान होगा। आवेदन आप कर सकते हैं एक तीन दो हज़ार चौबीस से। ऑनलाइन आवेदन अंतिम जो तिथि है आपका इक्कीस तीन दो हज़ार चौबीस है, यानी कि एक तारीख से लेकर इक्कीस तारीख के बीच में आप कर सकते हैं। यदि इसके बाद आप आवेदन कीजिएगा तो मान्य नहीं होगा। इस तरीके से साफ कुछ बता दिया गया है। यदि जो भी अभ्यर्थी है यदि आवेदन करना चाहते हैं, उनके पास डिग्री है तो आप आवेदन जरूर करें। एक बात और समझ लीजिए, आप जाकर साइट पर इसे देख लेंगे, महत्वपूर्ण जानकारी है, एक बार अपने से पढ़ लेंगे और उसके बाद आवेदन करेंगे। यदि आप Exam Tour पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लोगों में शेयर करिए।